हेलो गाइस, मेरा नाम है धनरेश और मैं स्वागत करता हूं अपने आपके YouTube channel में जिसका नाम है Hope Conflict Technology, जहां पे आपको ड्राइव रिलेटेड प्रिपरेशन के वीडियो साथ में लॉजिक बिल्डिंग के वीडियो भी प्रोवाइड किए जाते हैं। इसीलिए गाइस, आपने अगर हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का update आपको पता चल सके। तो चलिए गाइस, Video स्टार्ट करते हैं।
में हमको करना क्या है, हमको बस डायगोनल एलिमेंट की सम कैलकुलेट करना है और कंसोल पे डिस्प्ले करना है। गाइस तो सबसे पहले आपको जानना होना होगा कि डायगोनल एलिमेंट होते क्या है। गाइस जैसे कि टू डायमेंशनल एरे में जो ये मेरा मैट्रिक्स है थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स है, यहाँ पे जो डायगोनल एलिमेंट है वन थ्री एंड फाइव, ओके, ये मेरे है फर्स्ट डायगोनल एलिमेंट, ये जो है मेरा फर्स्ट डायगोनल है। सिमिलरली गाइस अगर आप सेकंड डायगोनल देखना चाहोगे तो ये मेरा है सेकंड डायगोनल जहां पे थ्री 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 ये थ्री एलिमेंट्स प्रेजेंट है। तो गाइस आपको जैसे कि क्वेश्चन में बताया गया आपको क्या करना है, डायगोनल एलिमेंट की सम करना है। जैसे कि गाइस यहाँ पे five plus three plus one means is equals to nine, ये जो मेरा फर्स्ट डायगोनल की एडिशन आई है नाइन आई है। सिमिलरली गाइस सेकंड डायगोनल जो है three plus three plus three is equals to nine, इस सेकंड डायगोनल के एलिमेंट की एडिशन आई है। और गाइस आपको क्या करना है, इस दोनों एडिशन को ऐड करना है, means nine plus nine, okay, nine plus nine is equals to eighteen, okay. तो आपको कंसोल पे डिस्प्ले क्या करना है, एटीन डिस्प्ले करना है। तो गाइस इस प्रोग्राम के प्रोग्राम के लिए लॉजिक किस तरह से लगाना चाहिए, तो गाइस सबसे पहले आपको टू डायमेंशनल एरे का program means two dimensional array किस तरह से क्रिएट किया जाता है ये बात आना चाहिए। अगर आपको नहीं आती है तो गाइस आपको सबसे पहले टू डायमेंशनल एरे किस तरह से क्रिएट करना है ये चीजें सीखनी पड़ेगी। गाइस चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे गाइस सबसे पहले आपको बता दूं, जो ये वन एलिमेंट है ये मेरा फर्स्ट इंडेक्स पोजीशन पे प्रेजेंट है और जो फर्स्ट इंडेक्स पोजीशन है गाइस मेरी जीरो जीरो, जैसे कि रो और कॉलम मिलके रो की इंडेक्स वैल्यू और कॉलम की इंडेक्स वैल्यू मिलके मेरी एक इंडेक्स पोजीशन बनती है। गाइस जो, जो मेरा फर्स्ट इंडेक्स है ये है जीरो जीरो, ये सेकंड जो इंडेक्स है मेरा जीरो वन, थर्ड इंडेक्स है जीरो टू। गाइज यहाँ पे गाइज मुझे करना क्या है, मैं किस तरह का लॉजिक लगा सकता हूँ आप देखोगे तो गाइज यहाँ पे देखो फर्स्ट डायगोनल को आपको बता दूं, फर्स्ट डायगोनल में मेरा रो और कॉलम मींस आई और जे की वैल्यू इक्वल है। गाइज सेकंड लाइन में भी यहाँ पे रो और कॉलम मींस दोनों की वैल्यू इक्वल है वन वन, और गाइज यहाँ पे थर्ड रो में भी रो और कॉलम की वैल्यू इक्वल है। गाइस तो यहाँ पे हम लॉजिक लगा सकते हैं, अगर मेरा रो और कॉलम इक्वल है तो मुझे वहां पे प्रेजेंट एलिमेंट की एडिशन करना है। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने सेम वही लॉजिक यूज किया। गाइस मैंने क्या किया, if I is equal to equal to J means I और जे की वैल्यू इक्वल है तो मुझे क्या करना है, उस पोजीशन पर प्रेजेंट एलिमेंट की एडिशन करना है। तो गाइस मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक सम नाम का वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा, sum is equal to zero. Suppose sum की वैल्यू है जीरो और यहाँ पे मैं क्या करूंगा guys, sum plus sum plus a of I of J, a of I of J, sorry guys यहाँ पे है जे मेरा, ओके, और ये है आपका आई, ओके, आई और जे। तो आपको गाइस करना क्या पड़ेगा, फर्स्ट लॉजिक ये लगाना पड़ेगा, अगर मेरी आई और जे की वैल्यू सेम है तो मुझे वहां पे प्रेजेंट एलिमेंट की एडिशन करना है गाइस। तो जीरो प्लस कंडीशन अगर ट्रू है तो यहाँ पे जो एलिमेंट होगा आपका फर्स्ट वन, उसके बाद में आपका आएगा थ्री और उसके बाद में आपका आएगा five. So one three five is equal to nine जो है आपका सम में स्टोर हो जाएगा। सिमिलरली गाइस आपको सेकंड कंडीशन जो लगाना है, सेकंड कंडीशन आप देखोगे तो यहाँ पे गाइस मेरी जो रो और कॉलम की एडिशन है गाइस वो आती है टू। देखो यहाँ पे रो और जो कॉलम है दोनों को ऐड किया तो मुझे आंसर मिलता है टू। यहाँ पे रो और कॉलम मींस I और जे को ऐड किया तो आंसर मिलता है टू। सिमिलरली गाइस यहाँ पर भी मैंने रो और कॉलम को ऐड किया तो मुझे आंसर क्या मिलता है टू। तो गाइस यहाँ पे मैं ये लॉजिक लगा सकता हूँ, अगर मेरी रो और कॉलम की एडिशन टू आती है तो मुझे वहां पे प्रेजेंट एलिमेंट की एडिशन करना है। गाइस आप देखोगे तो यहाँ पे रो और कॉलम की एडिशन टू नहीं आती है, यहाँ पे भी नहीं आती, यहाँ पे भी नहीं आती है और बाकी कहीं पे भी नहीं आती, सिवाय इस डायगोनल के कहीं पर भी रो और कॉलम की एडिशन टू नहीं आती है। तो गाइस चलिए ये वाला लॉजिक इंप्लीमेंट करते हैं सेकंड लॉजिक के लिए। तो गाइस मैंने यहाँ पे क्या किया, if I plus J is equal to equal to two है तो मैंने क्या किया, सेम वही logic sum one is equal to sum one नाम का एक वेरिएबल क्रिएट किया जिसको वैल्यू असाइन असाइन की मैंने जीरो और sum one is equal to plus sum one plus sum one plus a of I plus a of I of J, ये वाला मैंने सेकंड टाइम लॉजिक इंप्लीमेंट किया। तो गाइस चलिए इस लॉजिक को प्रोग्राम में इंप्लीमेंट करके देखते हैं। जैसे कि गाइस आपको मैंने पहले बताया, यहाँ पे मैंने सम वन और सम टू नाम के टू वेरिएबल्स डिक्लेयर किए हैं जिसको वैल्यू मैंने असाइन की है जीरो जीरो। ओके गाइस, और उसके बाद में मैंने यहाँ पे क्या किया guys, two dimensional array create किया है। ओके, और उसके बाद में जैसे कि यहाँ पे मैंने दो फॉर लूप यूज किए हैं, जिसको टू डायमेंशनल एरे क्रिएशन आता है उसको इस ये फॉर लूप का वर्किंग पता है किस तरह से ये फॉर लूप एग्जीक्यूट होते हैं। गाइस इसके बाद में जैसे कि हम लोगों ने जो लॉजिक इंप्लीमेंट किया है सेम लॉजिक मैंने यहाँ पे यूज किया, if I is equal to equal to J, अगर मेरी रो की वैल्यू कॉलम की वैल्यू इतनी रहेगी तो मुझे क्या करना है, उस इंडेक्स पोजीशन पे प्रेजेंट वैल्यू की एडिशन करना है। गाइस तो मैंने यहाँ पे लॉजिक क्या यूज किया, sum one is equal to sum one plus a of I of J.
ओके, सिमिलरली गाइस मैंने सेकंड कंडीशन दी है, अगर रो और कॉलम की एडिशन मेरी टू आती है तो वहां पे प्रेजेंट एलिमेंट की मुझे एडिशन करना है गाइस। तो मैंने सेम लॉजिक यहाँ पे इंप्लीमेंट किया और वहां पे प्रेजेंट एलिमेंट की गाइस यहाँ पे एडिशन कर दी। और सिंपल गाइस आपको क्या करना है, टोटल रिजल्ट जो है कंसोल पे डिस्प्ले करना है। तो मैंने वही यहाँ पे किया है। मैंने क्या किया, system dot out dot println ने सम वन प्लस सम टू दोनों को ऐड किया और कंसोल पे डिस्प्ले कर दिया। गाइज आप जब भी इसको एग्जीक्यूट करोगे तो आपको जैसे कि मैंने बताया 18 आंसर आपको मिल जाएगा। देखिए गाइज यहाँ पे आप देख रहे हो तो कंसोल पे नीचे मेरा आउटपुट जो है वो आ रहा है। इसका एग्जीक्यूट करने के बाद में मुझे प्रॉपर आउटपुट मिल गया। तो गाइज इसी तरह के लॉजिक सीखने के लिए वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको पता चलता है।